हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों फाइनली एक बार फिर आपके लिए लेके आ चुका हूं डीसी जनरेटर से संबंधित कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, जो कि electrician theory ITI second year वाले स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये चैप्टर है डीसी जनरेटर। और इस चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं जो मैं आपको इस वीडियो में कवर भी किया हूं, जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाली आज की वीडियो। तो वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा और इससे संबंधित मैं आपको पहले भी तीन वीडियो कंप्लीट कर दिया है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है और देखने की इच्छा रखते हैं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो आप जाकर वहाँ से भी देख सकते हैं, या मैंने प्लेलिस्ट भी बना दिया है, आप प्लेलिस्ट भी जाकर चेक करके वहाँ से आप आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर इकसठ पे चलिए, कह रहा है क्वेश्चन की डीसी जनरेटर में उत्पन्न ईएमएफ निम्नलिखित के समानुपाती होता है। निम्नलिखित मतलब कि ऑप्शन दिया गया है। चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। पहला इसमें ऑप्शन दिया गया है फ्लक्स ध्रुव, और भी ऑप्शन दिया गया आर्मेचर की चाल और ध्रुवों की संख्या और इनमें से समय। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि डीसी जनरेटर में उत्पन्न ईएमएफ किसके समानुपाती होता है, फ्लक्स ध्रुव के या आर्मेचर की चाल के या ध्रुवों की संख्या के या इनमें से सभी। चलिए अभी तक कुछ लोग जुड़ रहे हैं तो एक बार सभी लोग शेयर कर दीजिए ताकि और भी स्टूडेंट जुड़ पाएँ और इस तरह की क्लास का लाभ उठा पाएँ। एक बार सभी लोग इसको शेयर कर दिया था, वीडियो को शेयर कर दें। लाइव क्लास सेशन को शुरू शुरू मैंने कर दिया है और सभी लोग शेयर कर दें एक बार, सभी लोगों के पास ये वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाए और सभी लोग जुड़ पाएँ। तो देखिए दोस्तों, डीसी जनरेटर में उत्पन्न जो ईएमएफ होता है, जिसका सूत्र होता है ईएमएफ का, ईएमएफ, इसका पूरा नाम होता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इसको पहले ध्यान रखिएगा। उसके बाद इसका हम सूत्र बताते हैं। इसका सूत्र होता है क्या, phi Z N P upon sixty A होता है, ठीक है। और ये पूछ रहा है कि किसके क्या होता है, ये पूछ रहा है क्वेश्चन में कि किसके समानुपाती होता है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, फार्मूला ये है हमारा कि ईएमएफ बराबर phi Z N P upon sixty A. तो फार्मूला के अनुसार डीसी जनरेटर में जो उत्पन्न ईएमएफ फ्लक्स हो गया, नो लोड ऑफ पोल हो गया, मतलब कि नंबर ऑफ पोल्स हो गए, और स्पीड ऑफ आर्मेचर, ये सभी के क्या होता है, समानुपाती होता है। और ऑप्शन में हमारा कौन सा दिया गया, ऑप्शन नंबर डी, अर्थात ये ए बी सी, मतलब कि ध्रुव के भी समानुपाता समानुपाती होता है और आर्मेचर की चाल के भी समानुपाती होता है और ध्रुवों की संख्या के भी। इसलिए यहाँ पर हम डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। क्लियर हो गया दोस्तों, उम्मीद है आपको किसी को भी, किसी भी स्टूडेंट को स्टूडेंट को भी कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर बासठ पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे डीसी सप्लाई वितरण में बूस्टर के रूप में प्रयोग किया जाता है? श्रेणी जनरेटर को या शंट जनरेटर को या ओवर कंपाउंड जनरेटर को या डी ऑप्शन दिया गया है फ्लैट कंपाउंड जनरेटर को। चलिए एक बार सभी लोग इसका आंसर दीजिए। यहाँ पर क्वेश्चन आपके सामने है और ऑप्शन भी आपके सामने है, एक बार सभी लोग इसका आंसर दीजिए।
चलिए फटाफट सभी लोग देख लीजिए। कुछ लोग बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे, बिल्कुल करेक्ट, यही सही होगा। जी हाँ दोस्तों, यही सही होगा। यहाँ पर जितने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया, ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। मतलब कि डीसी सप्लाई वितरण में बूस्टर के रूप में जो प्रयोग होता है वो सीरीज जनरेटर का किया जाता है, और शंट जो जिस वाउंड जो डीसी जनरेटर होता है उसका प्रयोग निकटवर्ती विद्युत प्रदायी वोल्टता प्रदान करने के लिए होता है। और जो ओवर कंपाउंड जो जनरेटर होता है उसका प्रयोग होता है अधिक दूरी वाले विद्युत भार को शक्ति देने के लिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है। और जो यहाँ पर नीचे हमारा दिया गया फ्लैट, जैसे देख सकते हैं फ्लैट कंपाउंड जनरेटर। अब इसका बात करें कि इसका प्रयोग कहाँ होता है, तो इसका प्रयोग होता है कम दूरी वाले विद्युत भार को शक्ति देने के लिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है कि निम्नलिखित में से किसे डीसी सप्लाई वितरण में बूस्टर के रूप में प्रयोग किया जाता है, तो श्रेणी जनरेटर का प्रयोग किया जाता है। क्लियर होगा दोस्तों। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ पे। कह रहा है क्वेश्चन कि डीसी जनरेटर के आर्मेचर रिएक्शन के सापेक्ष में एमएनए के तात्पर्य है या एमएनए से आप क्या समझते हैं। चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए। पहला ऑप्शन दिया गया मेन न्यूट्रल आर्म, और बी ऑप्शन दिया गया मेन न्यूट्रल एक्सिस, और सी ऑप्शन दिया गया मैग्नेटिक न्यूट्रल आर्म, और डी ऑप्शन दिया गया यहाँ पर मैग्नेटिक न्यूट्रल एक्सिस। तो आप सभी को कौन सा ऑप्शन सही लगता है, सभी लोग बताइए। मात्र आपको पाँच सेकंड का ही मौका दिया जाएगा। कुछ लोग वीडियोज को जानकारी दे देने के बाद भी इसका आंसर दे रहे हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप इतने ही समय में क्वेश्चन का आंसर देने का प्रयास करिए। चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, डीसी जनरेटर के आर्मेचर रिएक्शन के सापेक्ष एमएनए, जैसे कि ये जो एमएनए होता है इसी से तात्पर्य ये होता है कि मैग्नेटिक नेचुरल जो एक्सिस होता है जिसको हम एमएनए कहते हैं, इसका पूरा नाम होता है क्या, मैग्नेटिक नेचुरल एक्सिस, जिसको हम एमएनए कहते हैं। और ये वह अक्ष है जिस पर स्थिर आर्मेचर चालकों में विद्युत वाहक बल प्रेरित नहीं होता है। तो यहाँ पर जो हमारा ऑप्शन नंबर डी दिया गया है एमएनए, इसमें आपसे तात्पर्य मतलब कि यहाँ पर आपसे इसका एमएनए से पूरा नाम पूछा गया है, तो इसका पूरा नाम होता है मैग्नेटिक नेचुरल एक्सिस। और मैंने दोस्तों इसके बारे में भी आपको जानकारी दे दिया, तो यहाँ पर उसको भी ध्यान रखिएगा। तो क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर होगा दोस्तों। डेली रात आठ बजे हमारी क्लास शुरू होती है। कुछ लोग पूछ रहे हैं, उनको बता देना चाहता हूँ डेली रात आठ बजे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौंसठ पे आते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि एक डीसी मशीन में आर्मेचर रिक्त स्थान के अंदर घूर्णन करता है। यहाँ पर जो खाली स्थान है इसमें क्या भरा जाएगा, एक डीसी मशीन में आर्मेचर खाली स्थान के अंदर घूर्णन करता है। किसके अंदर ये घूर्णन करता है, चलित योग के या स्थिर स्टेटर के या चलित स्टेटर के या स्थिर कम्यूटेटर के। चलिए सभी लोग इस बार इसका आंसर दीजिए। जितने भी लोग लाइव वीडियो देख रहे हैं सबसे रिक्वेस्ट है कि आप इसका आंसर देने का प्रयास कीजिए।
तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, एक डीसी मशीन में आर्मेचर स्थिर स्टेटर के अंदर घूर्णन करता है। कहाँ पर करता है? स्टेटर के अंदर घूर्णन करता है। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा आपको जानकारी देते हैं, उसके बाद आप तो समझ ही गए होंगे, यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा स्थिर स्टेटर के। लेकिन मोटर के यदि घूर्णन दिशा की बात की जाए तो वहां पर आर्मेचर कुंडलन या क्षेत्र कुंडलन में धारा की दिशा बदल जा सकती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर जो बी दिया गया हमारा, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर पैंसठ पे। कह रहा है क्वेश्चन कि एक सामान्य डीसी मशीन में कितने मैग्नेटिक पोल होते हैं। चलिए सभी लोग बताइए, आप सभी को मालूम है पोलों की संख्या कितनी होती है मैग्नेटिक की, एक, दो, चार या छः। सभी लोग बताइए। तो दोस्तों डीसी मशीन में जो आ, पोल लगे होते हैं, जैसे कि आप इस तरह देखे होंगे, जिसके बीच यहाँ पर आ, जो यहाँ पर आपको बाइंडिंग को जो होता है उसको यहाँ पर अंदर जो बैठाया होता है, तो ये आपका चार होता है, ठीक है। और यहाँ पर चार हमारा कौन सा दिया गया, ऑप्शन नंबर सी दिया गया, मतलब कि सामान्य डीसी मशीन में चार मैग्नेटिक पोल होते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर हो गया दोस्तों। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छाछठ पे। कह रहा है क्वेश्चन कि यदि किसी कॉइल का प्रतिरोध चार ओम और उससे गुजरने वाली धारा का मान यदि 20 एम्पियर है तो डीसी जनरेटर में उत्पन्न होने वाली ताम्र हानि का मान होगा 80 वाट या 40 वाट या 320 वाट या 1600 वाट। एक बार सभी लोग इसका आंसर दीजिए। यदि आप आंसर नहीं दे पाते हैं तो मैं इसको सॉल्व करूंगा। चलिए एक बार सभी लोग इसका आंसर दीजिए। चलिए कुछ लोग इसका आंसर दे रहे हैं, कुछ लोग अभी तक लगा रहे हैं। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यदि किसी कॉइल का प्रतिरोध मतलब कि यहाँ पर चार ओम दिया गया है और उसमें गुजरने वाली धारा क्या है, 20 एम्पियर है और डीसी जनरेटर में उत्पन्न होने वाली ताम्र हानि का मान पूछ रहा है, तो देखिए यहाँ पर हमारा आई ए बराबर कितना दे दिया गया, 20 एम्पियर दिया गया, ठीक है। और आर का मान हमारा कितना दे दिया गया, चार ओम दे दिया गया। आप सभी को मालूम है आर्मेचर ताम्र हानि का जो सूत्र होता है ज्ञात करने का, वो होता है I A square R A होता है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर आर्मेचर ताम्र हानि बराबर होता है आई ए का स्क्वायर इंटू आर ए, और आ, यहाँ पर आई स्क्वायर मतलब कि यहाँ पर 20 एम्पियर, ठीक है। तो 20 का वर्ग कर देंगे, तो 20 का वर्ग कीजिए गुणे आर का मान कितना दिया गया, तो 4 ओम दिया गया है, तो यहाँ पर 4 कर देंगे। अब तो आप आसानी से कर सकते हैं। तो 20 का कितना हो जाएगा वर्ग, 400 हो जाएगा, ये 400 गुणे 4 कितना हो जाएगा, चार चौके सोलह, मतलब कि 1600। ऑप्शन में कौन सा दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी दिया गया है, तो डी ऑप्शन हम बिल्कुल करेक्ट मारेंगे। बिल्कुल आसान क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सड़सठ कह रहा है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सी डी सी जनरेटर के रोटर का भाग नहीं है। इस जो ऑप्शन दिया गया है इसमें से कह रहा है कि फैन ब्लेड या ब्रश होल्डर या बेयरिंग प्लेट या बेस प्लेट में कौन सा ऐसा पार्ट है जो कि डी सी जनरेटर के रोटर का भाग नहीं है। सभी लोग बताइए। आप सभी को देखकर भी इस अंदाज़ा लगा सकते हैं क्योंकि यहाँ पर जो पार्ट ऑफ बॉडी होता है जो कि डी सी जनरेटर का, आप इस पढ़े होंगे तो उसको भी बता सकते हैं उसको देखकर। तो इसमें जो आपका बेस प्लेट है, ठीक है, ये बेस प्लेट का आप नहीं सुने होंगे कि डी सी जनरेटर में आपका कोई बेस प्लेट भी होता है। मतलब कि यहाँ पर मैंने फैन प्लेट और सॉरी फैन ब्लेड और ब्रश होल्डर और बियरिंग प्लेट का नाम सुना था, लेकिन ये जो आपका बेस प्लेट दिया गया ये आपका डी सी जनरेटर का ये रोटर का भाग नहीं होता है। तो इसलिए यहाँ पर हम मारेंगे ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर, अर्थात ये डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट होता है। लेकिन क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है कि निम्न में से कौन सी जनरेटर के रोटर का भाग नहीं है, तो हम डी ऑप्शन करेक्ट मारेंगे और सारे ऑप्शनों को क्वेश्चन के अनुसार गलत मानेंगे। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन वास्तविक जो सही है ये आपका option number A B C सही है, लेकिन क्वेश्चन के अनुसार निगेटिव हमारा क्वेश्चन है, जिस तरह पूछ रहा है उसी तरह हम जवाब देंगे, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अड़सठ पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वाइंडिंग में पतले तार एवं अधिक टर्न पाए जाते हैं। ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन हो गया, आप सभी को मालूम है, आपने नाम सुना होगा शंट का। चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए, उसके बाद मैं आपको पूरी जानकारी देता हूँ। यहाँ पर दिया गया shunt winding, series winding, series एवं शंट वाइंडिंग और न तो सीरीज और न ही शंट वाइंडिंग। तो आपको कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है, एक बार सभी लोग इसका आंसर दे लीजिए। वाह कितना सभी लोग बिल्कुल करेक्ट दे रहे हैं, शंट वाइंडिंग। देखिए दोस्तों, शंट वाइंडिंग में ये आपके होता है कि शंट वाइंडिंग के पतले तार एवं अधिक टर्न पाए जाते हैं, और जो श्रेणी वाइंडिंग होता है, यदि सीरीज की बात की जाए तो उसमें मोटे तार के कम टर्न प्रयोग किए जाते हैं। किसका? मोटे वायर का। तो कम यहाँ पर जो होता है पतले तार, तो यहाँ पर सही हो जाता है हमारा ऑप्शन नंबर ए अर्थात शंट वाइंडिंग। तो ऑप्शन नंबर जो हमारा ए दिया गया है ये क्वेश्चन के अनुसार हमारा ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उनहत्तर पे। कह रहा है क्वेश्चन कि एक डी सी जनरेटर की वेव वाइंडिंग में आठ पोल वाले चार चालक 600 आरपीएम की गति घूमकर 0.5 वेबर का चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न करता है, तो प्रेरित ईएमएफ का मान क्या होगा? 160 वोल्ट या 80 वोल्ट या 10 वोल्ट या 120 वोल्ट। ये तो क्वेश्चन थोड़ा सा टफ हो जा रहा है, फिर भी आप लगा सकते हैं, मैं थोड़ा सा आपको हिंट दे देता हूँ। चलिए सभी लोग लगा लीजिए। इसका सूत्र होता है ई बराबर phi Z N P अपान 120। चाहे आप पी एन कहें चाहे एन पी कहें, कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसका जो वास्तविक सूत्र होता है यहाँ पर जैसे कि सिस्टमेटिक ढंग से वो आपका होता है phi Z P N अपान यहाँ पर 120 होता है, ठीक है। चलिए सभी लोग बताइए।
क्या दिया है भाई? कुछ नहीं, यहाँ पर बहुत आसान है। पोलो की संख्या कितना दे दिया गया? तो आठ दे दिया गया है। और ये आपका जो चार दिया गया ये आपका जेड का मान है, ठीक है। और ये आपका जो 600 दिया गया है ये आपका एन का मान है। और ये आपका फाइव जो दिया गया है ये आपका वेबर, जो कि जीरो दशमलव पाँच दिया गया है वेबर का मान। और ई का मान पूछ रहा है, जो कि सूत्र यहाँ पर बिल्कुल कंप्लीट है, तो आप लगा सकते हैं सूत्र के अनुसार इसको, अर्थात जीरो दशमलव पाँच गुणे चार गुणे आठ गुणे छः सौ बटे कितना था एक सौ बीस, ठीक है। तो ये हमारा हो जाता है एक सौ बीस। यहाँ पर कर लीजिए, उसके बाद इसका सही से लगा के देख लीजिए, अस्सी वाट आएगा। कितना आ जाएगा दोस्तों? अस्सी वोल्ट आ जाएगा। यहाँ पर हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर होगा दोस्तों? आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्तर पे। कह रहा है क्वेश्चन कि यदि लैप वाइंडिंग में पोलों की संख्या चार है तो समांतर पथों की संख्या खाली स्थान होगी। बहुत ईजी क्वेश्चन है, देखिए मैंने आपको कल भी समझाया था। चलिए एक बार सभी लोग इसका आंसर दीजिए। मैं आपको कल लास्ट क्वेश्चन में बताया था, मुझे ख्याल है। यदि जो लोग कल की वीडियोज नहीं देखें, वो देखने की इच्छा रखते हैं, तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। इस पर आप दोस्तों आसानी से केवल जो क्वेश्चन था वो इसी में आपका आंसर छुपा हुआ था। तो देखिए यहाँ पर इसको हम बताते हैं आपको, सभी लोग ध्यान से सुनिए। देखिए लैप वाइंडिंग में पोलों की संख्या चार है तो समांतर में पथों की संख्या चार होगी। क्यों? क्योंकि जो आपका होता है ए बराबर पी, ठीक है, मतलब कि आर्मेचर में समांतर पथों की संख्या बराबर ध्रुवों की संख्या होता है, और यही वेव वाइंडिंग में होता है। तो वेव वाइंडिंग में क्या होता है, ए बराबर आपका दो हो जाता है। और यहाँ पर आपका लैंप वाइंडिंग है, लैंप वाइंडिंग में पूछा गया है तो इसमें आर्मेचर में समांतर पथों की संख्या बराबर ध्रुवों की संख्या होता है, मतलब कि ए बराबर पी होता है। तो इसलिए यहाँ पर जो हमारा दिया गया है ऑप्शन नंबर बी चार, समांतर में कितना है, चार है, तो ये आपका पथों की संख्या भी कितना होगा, चार ही होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकहत्तर पे। कह रहा है क्वेश्चन, निम्न में से किसकी मदद से डीसी मशीन में आर्मेचर प्लेटों को समांतर या समान दूरी पर रखा जाता है, योक या पोल शू या कम्यूटेटर या सिरा प्लेट। एक बार सभी लोग इसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा। कह रहा है क्वेश्चन कि निम्न में से किसकी मदद से डीसी मशीन में आर्मेचर प्लेटों को समांतर या समान दूरी पर रखा जाता है, योक में या पोल शू में या कम्यूटेटर में या सिरा प्लेट में। बहुत ही अच्छा आसान क्वेश्चन था दोस्तों, आपने सिरा प्लेट का नाम सुना होगा, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा जानकारी देता हूँ, उसके बाद आप पकड़ लेंगे। देखिए सिरा प्लेट की मदद से ही डीसी मशीन में आर्मेचर प्लेटों को समांतर या समान दूरी पर रखा जाता है। और डीसी मशीन में जो योग का कार्य होता है, जैसे कि आपका पहला दिया गया, इसको भी मैं सब समझा देता हूँ, सारे को मैं समझा दूंगा। जो आपका योग का कार्य होता है ये यांत्रिक संतुलन प्रदान करना, ये योग क्या का, योग का कार्य होता है। और जो यहाँ पर कम्यूटेटर दिया गया है, इसका कार्य क्या होता है, इसका कार्य होता है एसी को डीसी में बदलना। और जो यहाँ पर पोल शू दिया गया है, इसका क्या कार्य होता है, तो इसका कार्य होता है पोल शू का कि चुंबकीय क्षेत्र स्थापित करना। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा डी करेक्ट हो जाता है, सीरा प्लेट अर्थात समान दूरी पर रखा जाता है सीरा प्लेट। तो यहाँ पर हमारा डी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। क्लियर हो गया दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर बहत्तर पे। कह रहा है क्वेश्चन कि ढलवा लोहे से बने योक उस उन जनरेटर के लिए प्रयोग किए जाते हैं जिनका कम हो अर्थात के डब्ल्यू किलोवाट कम हो या उच्च हो या कोई भी किलोवाट ना हो, या यहाँ पर दिया गया आपका कि योग को। तो दोस्तों आप सभी लोग बताइए इसका कौन सा ऑप्शन सही लगता है। अर्थात यहाँ पर क्वेश्चन पूछने का मतलब है जो डी वाला yoke is never made up of cast iron, मतलब कि कभी भी ढलवा लोहे से बनी नहीं बनाई जा सकती, लोहे से नहीं बनाई जा सकती। इसमें से कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है? एक बार सभी लोग इसका आंसर दीजिए। बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल correct answer option number A हमारा सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ढलवा लोहे से बनी जो योक होती है उन जनरेटरों के लिए होती है, प्रयोग की जाती है। कुछ लोग इसका ढलवा लोहा आंसर दे रहे थे, उनका भी बिल्कुल गलत था, क्योंकि ढलवा लोहा से बने योक उन जनरेटरों के लिए प्रयोग किए जाते हैं जिनका प्रयोग के डब्ल्यू से कम हो। लेकिन यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है, के डब्ल्यू में कम हो, यहाँ पर हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर, यहाँ पर हो गया ये क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर तिहत्तर पे। कह रहा है क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन कम्यूटेटर से धारा संग्रहित करता है, बेयरिंग या बेयरिंग प्लेट या कार्बन ब्रश या टर्मिनल प्लेट। एक बार सभी लोग इसका आंसर दीजिए, बेयरिंग या बेयरिंग प्लेट या कार्बन ब्रश या टर्मिनल प्लेट। देखिए दोस्तों, कार्बन ब्रश कम्यूटेटर में धारा संग्रहण करके बाहर सप्लाई में प्रदान करता है, ये तो सभी को मालूम है। लेकिन बियरिंग, बियरिंग प्लेट तथा जो टर्मिनल प्लेट होता है ये सभी आर्मेचर शाफ्ट के अस्थायित्व प्रदान करते हैं। इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अर्थात जो क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कम्यूटेटर से धारा संग्रहित करता है, तो ये आपका कार्बन ब्रश जो होता है इसी के द्वारा कम्यूटेटर से धारा संग्रहित होता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। जैसे कि क्वेश्चन पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन कम्यूटेटर से धारा संग्रहित करता है, तो ये आपका कार्बन ब्रश हो जाता है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर पे। कह रहा है क्वेश्चन कि जिस विधि से डीसी जनित्र में विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है वह खाली स्थान कहलाता है, उष्मीय या गतिज या स्थितिज या रासायनिक। चलिए सभी लोग बताइए कौन सी विधि है वो।
तो देखिए दोस्तों, जिस विधि से डीसी जनित्र में विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है वो आपकी गतिज कहलाती है। और गतिज कौन सा दिया गया है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर हमारा गतिज, जो कि देख सकते हैं बी दिया गया है, बी ऑप्शन हम करेक्ट मारेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 75 पे। जो लोग दोस्तों, जो बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं, मैं कहना चाहता हूं कि डेली रात 8 बजे हमारी क्लास शुरू होती है और 8 बजे से यहाँ पर 8:30 बजे तक क्लास चलती रहती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75। कह रहा है क्वेश्चन कि डीसी जनित्र का कार्य सिद्धांत है। दोस्तों आप सभी को मालूम है कि जो डीसी जनित्र का कार्य सिद्धांत है वो फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण नियम है। लेकिन चलिए ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन के अनुसार आप सभी लोग इसका आंसर दीजिएगा। लेंज का नियम दिया गया है, स्वप्रेरण दिया गया, फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण नियम दिया गया और ओम का नियम दिया गया है। तो आपको कौन सा ऑप्शन सही लगता है? चलिए एक बार सभी लोग इसका आंसर दें। जितने भी लोग लाइव देख रहे हैं सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग इसका आंसर दीजिए। तो देखिए दोस्तों, डीसी जनित का कार्य सिद्धांत जो होता है फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण नियम है और किसी चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान चालक चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन पैदा करता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है, उसमें विद्युत वाहक बल पैदा हो जाता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है कि फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण नियम। तो यहाँ पर सी ऑप्शन हम बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे, सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 76 पे। कह रहा है क्वेश्चन कि किसी चालक में विद्युत वाहक बल प्रेरित होने के लिए आवश्यक है स्थिर चुंबकीय फ्लक्स एवं स्थिर चालक या पल्सेटिंग चुंबकीय फ्लक्स का गतिमान चालक या गतिमान चुंबकीय फ्लक्स का गतिमान चालक या तो गतिमान चुंबकीय फ्लक्स अथवा गतिमान चालक। चलिए सभी लोग इसका आंसर दें। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लें, ऑप्शन भी काफ़ी यहाँ पर लंबा लंबा दिया गया है और क्वेश्चन भी थोड़ा सा ईजी है। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों आप सभी कि किसी चालक में विद्युत वाहक बल प्रेरित होने के लिए या तो गतिमान चुंबकीय फ्लक्स या गतिमान चालक की आवश्यकता होती है। अर्थात किसी जनित द्वारा उत्पन्न विद्युत वाहक बल की गणना के लिए प्रयोग किए जाने वाला जो सूत्र होता है वही आपका विद्युत वाहक बल का समीकरण कहलाता है। और क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर कि या तो गतिमान चुंबकीय फ्लक्स अथवा गतिमान चालक। अर्थात किसी चालक में विद्युत वाहक बल प्रेरित होने के लिए क्या जरूरी है, या तो गतिमान चुंबकीय फ्लक्स या गतिमान चालक की आवश्यकता होती है। इसलिए यहाँ पर हम डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर मारेंगे। क्लियर होगा दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 77 पे। कह रहा है क्वेश्चन कि यदि आर्मेचर को स्लिप रिंग से जोड़ दिया जाए तो आउटपुट होगा अल्टरनेटिंग करंट या पल्सेटिंग करंट या ऑसिलेटिंग करंट या डायरेक्ट करंट। कौन सा ऑप्शन आपको यहाँ पर सही लग रहा है? चलिए सभी लोग बताइए।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये थोड़ा सा इजी भी है, सभी लोग इसका आंसर दे सकते हैं। मात्र पाँच सेकंड का ही मौका दिया जाएगा, इससे ज़्यादा आपको यहाँ पर बताने के लिए समय नहीं दिया जाएगा। तो सभी लोग आंसर बताने ये। तो देखिए दोस्तों, यदि आर्मेचर को स्लिप रिंग से जोड़ दिया जाए तो आउटपुट में क्या होगा, अल्टरनेटिंग करंट होगा। और इस विधि में आर्मेचर क्या होता है, लूप को दो स्लिप रिंग से जोड़ देता है, मतलब कि जोड़ा जाता है। और स्लिप रिंग जो होता है दो धात्विक मतलब कि दो पीतल के बने होते हैं और ये एक छल्ले टाइप के होते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, अल्टरनेटिंग करंट। क्लियर होगा दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर पे। कह रहा है क्वेश्चन, कम क्षमता वाली डीसी मशीन की योक खाली स्थान की बनाई जाती है। बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको आप भी बी आई में लिख लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन आपको बार बार पूछे जाते हैं परीक्षा में। कुछ क्वेश्चन ऐसे मैं आपको बता दूंगा कौन कौन सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पे लिख लीजिएगा। कम क्षमता वाली डीसी मशीन के योक जो है किस चीज़ के बनाए जाते हैं, कास्ट आयरन के या एल्युमिनियम के या पीतल के या फेब्रिकेटेड स्टील के। चलिए सभी लोग बताइए, सभी लोग बताइए क्वेश्चन का आंसर। कुछ लोग बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हैं, जी हाँ जी हाँ, कास्ट आयरन बिल्कुल करेक्ट आंसर। जी हाँ दोस्तों, कम क्षमता वाले डीसी मशीन के जो योक होते हैं कास्ट आयरन के बनाए जाते हैं या बनाई जाती है, इससे के अलावा किसी की चीज़ की नहीं बनाई जाती है। और जनित्र और जो मोटर होती है उसकी बॉडी योक ही कहलाती है, इसको भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नासी पे। कह रहा है क्वेश्चन, कम्यूटेटर सेगमेंट्स के मध्य प्रयोग किए जाने वाला अचालक पदार्थ है, एम्पियर क्लॉथ या लकड़ी या अभ्रक या बर्निश। कौन सा ऑप्शन आपको सही लग रहा है? चलिए सभी लोग इसका आंसर दीजिए, सभी लोग आंसर दिए। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, कम्यूटेटर सेगमेंट के मध्य प्रयोग किए जाने वाला अचालक आपका जो पदार्थ होता है वो आपका अभ्रक होता है। और कम्यूटेटर जो होता है एक ऐसी युक्ति होता है जो कि ब्रशों तथा जो रॉकर्स होते हैं उसकी सहायता से घूमते हुए आर्मेचर से बाह्य परिपथ को क्या करता है, डीसी विद्युत वाहक बल प्रदान करता है। तो इसको भी ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन के अनुसार हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, अभ्रक। क्लियर हो गया दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर अस्सी पे आते हैं और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। और आप कमेंट में जरूर बताइएगा नेक्स्ट किस टॉपिक पे आपको क्वेश्चन कवर किया जाए, किस चैप्टर से बताइएगा, क्वेश्चन का आंसर आप जरूर बताइएगा, ठीक है। मेरा क्वेश्चन है कि आप किस टॉपिक से क्वेश्चन चाहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर अस्सी को देखते हैं। कह रहा है क्वेश्चन कि आर्मेचर कोर को लिमिटेड बनाने का कारण है। बहुत ईजी क्वेश्चन है, सभी लोग बता सकते हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर। मैं ऑप्शन आपको नहीं बताऊंगा, ऑप्शन आप खुद स्वयं पढ़ के बताइए। इसमें आपको मैं दस सेकेंड का मौका देता हूं। चलिए सभी लोग बताइए।
चलिए चलिए सभी लोग बताइए। देखिए यहाँ पर डी हमारा करेक्ट हो जाता है। एडी करंट क्षति के मान को क्या करना, कम करने के लिए ऐसा किया जाता है। क्यों? क्योंकि आर्मेचर कोर को लिमिटेड बनाने का जो कारण है, यही कारण है कि भंवर धारा जो हानि होती है, उस क्षति के जो हानि होती है उस हानि के मान को कम करने के लिए ही किया जाता है। और यदि पूछ दिया जाए कि जो लेमिनेटेड किया जाता है, जो लेमिनेशन पत्ती होती है उसकी मोटाई कितनी होती है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा जीरो दशमलव तीन से जीरो दशमलव कितना होता है, पाँच एम एम तक होता है। तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतने ही क्वेश्चन कवर किए गए। जो लोग नए हैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, डेली रात आठ बजे हमारी क्लास चलती है और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, रिक्वेस्ट है आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ऑटोमेटिक आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा और आप क्लास से जुड़ पाएंगे।